पति या पत्नी किसी और के साथ लिव इन रिलेशनशिप में रहने लगे और इसे आधार बनाकर क्या जो ऑपोजिट स्पाउस है उसे तलाक मिलेगा या जुडिशियल separation मिलेगा या नहीं, इस विशेष मुद्दे को हम समझेंगे और एक विशेष जजमेंट जो कि उषा चरण नावकर वर्सेस नीरव रानी का जो जजमेंट है 2010 एनओसी पेज नंबर 224, उसके बारे में भी जजमेंट करेंगे। तो जो उषा चरण का जजमेंट है उसको रेफरेंस बनाएंगे और ज़रा बात करते हैं, समझते हैं कि कोर्ट का क्या व्यू है इस पर। नमस्कार, आप सभी ने शुरुआत की Ashok Pandey के साथ। आप सभी स्वस्थ रहें इसी कामना के साथ एक अनुरोध और है, अगर नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिए। जी हाँ, सब्सक्राइब करेंगे तो इससे जो इन्फॉर्मेटिव लीगल वीडियोस है उसकी अपडेट्स आप तक मिलती, आप तक पहुंचती रहेगी, आप सभी को पता है, इस वजह से सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। चलिए बात करते हैं कि अगर पत्नी किसी और के साथ में रिलेशनशिप में चली जाए, लिव इन रिलेशनशिप में चली जाए, या किसी और के साथ में रिलेशनशिप है, फिजिकल रिलेशन है, या पति दूसरी शादी परफॉर्म कर लेता है अपनी पत्नी को छोड़ करके, तो उसका इंपैक्ट क्या आएगा, मैट्रिमोनियल लॉस के ऊपर क्या फ़र्क पड़ता है। तो जो उषा चरण का जजमेंट है, नीवा रानी का जजमेंट है, उसको ज़रा समझते हैं, जहां पर पति एक शादी के होते हुए, हालांकि बाइगेमी है, पनिशेबल ऑफेंस है, 494 आईपीसी इंडियन पिनल कोड जो हमारा भारत का क्रिमिनल लॉ है उसे अट्रैक्ट करता है, लेकिन उसके बावजूद आप ये समझें कि जब कभी भी आ, ऐसा हो कि पति या पत्नी दूसरी शादी में चला जाए और अपनी पहली शादी के होते हुए, तो ये क्रिमिनल ऑफेंस तो है ही, लेकिन जो ऑपोजिट पार्टी है उसके लिए भी ये मानसिक प्रताड़ना है। इस पर्टिकुलर केस में क्या हुआ था, husband ने ये डिफेंस अपना लिया कि मेरी इसके साथ में शादी ही नहीं, जबकि ट्रायल कोर्ट के सामने ये बात आई कि 12 साल से दोनों पति पत्नी के रिश्ते में रह रहे थे, इनके एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन बच्चे हैं, और ये चीज़ husband ने भी इस बात को कोर्ट के सामने एडमिट किया कि 12 साल की शादी हो चुकी है और तीन तीन बच्चे उनके पास में हैं। लेकिन husband का ये भी तर्क था कि क्योंकि हमारे कोई मैरिज नहीं परफॉर्म हुई है, मैरिज सेरेमनी नहीं परफॉर्म हुई है, तो हमारी शादी नहीं है, ये हमारा लिव इन रिलेशनशिप से सब कुछ था। कोर्ट ने इसे डिक्लाइन किया, मानने से मना किया, क्योंकि ये टेस्टमनी में जब टेस्ट जो एग्जामिनेशन क्रॉस एग्जामिनेशन होता है लोअर कोर्ट में, ट्रायल कोर्ट में, तो वहां पर ये बात सामने आई थी कि जो रिलेटिव हैं किसके, husband के, उसके ब्रदर, उसकी मदर, उन्होंने बोला कि हाँ भाई हमने इनकी शादी करवा दी थी। खैर वो बात की बात है। इवन दो अगर आप ये समझें कि अगर मान भी लेते हैं husband यहाँ पे सही कह रहा था, और अगर वो अपने इस लिव इन पार्टनर को जिसके साथ में वो 12 साल था, जिसके साथ उसके तीन तीन बच्चे थे, एक लंबा समय उसने व्यतीत किया था, छोड़ करके दूसरे किसी और के साथ में शादी कर लेता है, तो क्या ये परमिसिबल है? और अगर है तो फिर दूसरे स्पाउस के पास में क्या लीगल राइट्स बच जाते हैं? तो जी हाँ, जुडिशियल separation और डाइवोर्स लिया जा सकता है। इसे आधार बना करके कोर्ट ने बहुत स्पष्ट शब्दों में कहा, उषा चरण वर्सेस नीवा रानी का जो जजमेंट था उस पर, और 2010 के इस जजमेंट से काफ़ी सारी चीज़ें निकल के सामने आती हैं। आप लिव इन रिलेशनशिप में रहो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आप दूसरी शादी कर लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन फ़र्क उसे पड़ेगा जिसके साथ में ऐसा हुआ, यानी उस वाइफ को या लिव इन पार्टनर को जिसके साथ लंबे समय से आप रह रहे थे, उसके साथ में बच्चे भी थे या जो भी कंडीशन हो, तो उसके लिए मेंटल क्रुएलिटी बन जाती है, मानसिक प्रताड़ना बन जाती है और इसी को आधार बना करके डाइवोर्स भी लिया जा सकता है। समझना इस वजह से भी ज़रूरी है क्योंकि पुराने टाइम पे क्या होता था, मान लीजिए अब से 20 साल पहले मेरी शादी हुई होती, अगर मुझे, मैंने अपना मैरिज सर्टिफिकेट नहीं बनाया है, मैंने अपनी शादी को रजिस्टर्ड नहीं किया था, हमारा सप्तपदी विवाह हुआ था, उस कंडीशन पे मुझे अपनी शादी को प्रूव करने के कुछ मटेरियल एविडेंस नहीं होंगे, ना मेरे पास में फोटोग्राफ होगी, हो सकता है उस टाइम के जो रिलेटिव कौन मेरी शादी में आए नहीं आए मुझे पता नहीं, तो उस कंडीशन में अपनी शादी को प्रूव कैसे करूंगा? अगर वो रिलेटिव आए भी थे, कल को पलट जाते हैं, मुकर जाते हैं अपनी बात से, तो मैं क्या करूंगा? तो बहुत सारे प्रो एंड कॉन्स हो सकते हैं। इस वजह से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डिसीजन था 2010 में उषा चरण वर्सेस नीवा रानी का जजमेंट, जहां पे honourable high court supreme court ने ये डिसाइड किया कि, सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट था, ये डिसाइड किया कि चाहे आप लिव इन रिलेशनशिप में रहो या दूसरी शादी कर लो, अगर दूसरी शादी पहली सबसिस्टिंग शादी को लेकर के अगर आप करते हो तो it's a punishable offence of bigamy, but even though it constitute a criminal, uh, mental cruelty against wife. तो वाइफ इसे आधार बना करके क्या ले सकती है, डाइवोर्स के लिए प्रोसीड कर सकती है और judicial separation के लिए भी जा सकती है। आपको ये जानकारी कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा। कोई प्रश्न है आप भेज सकते हैं मुझे कमेंट बॉक्स पे। और इसके साथ ही साथ अगर डायरेक्टली अगर आप मुझे करना चाहते हैं बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है, जहां से सीधी बात आपकी और मेरी हो जाएगी। आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित रहें और जो कीमती समय आप देते हैं मुझे, इसके लिए आप सभी का धन्यवाद। जाने से पहले सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।